तो वे मॉल में गार्ड से मैंने पूछा कि भैया Realme का सर्विस सेंटर किस फ्लोर पे है? उन्होंने कहा Realme का सर्विस सेंटर यहाँ है ही नहीं। ऑर्गेनाइज्ड वे में आप एक ब्रांड हैं यार, आप प्रोडक्ट्स सेल कर रहे हैं और आफ्टर सेल्स भी उसका एक बहुत बड़ा पार्ट। हेलो दोस्तों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है एक और नई वीडियो में। आज बात करने वाला हूँ Realme Buds T300 के बारे में। इसे मैंने दो महीने पहले ख़रीदा था, हाँ दो महीने हो गए, नवंबर में लास्ट ईयर। और दिवाली का समय था तो कुछ दिनों के लिए यूज़ नहीं हो पाया क्योंकि त्यौहार में सब लोग व्यस्त होते हैं। तो उसके कुछ दिनों के बाद दिसंबर में जब मुझे जॉब के लिए अपने घर से यहाँ आना था दिल्ली में, तो फिर रास्ते में इसका खूब यूज़ किया मैंने। फिर यहाँ आने के बाद से मेट्रो में या फिर बसेस में या फिर ऑफिस के काम के लिए भी मैं इसका यूज़ करने लगा। तो जैसे ही लगभग ये पंद्रह या बीस दिन यूज़ हुआ होगा अच्छे तरीके से, मतलब कि तीन चार घंटे पाँच घंटे रोज़, तो फिर इसके राइट साइड के ईयरबड में एक प्रॉब्लम आती है, विंड नॉइज़ जैसी नॉइज़ आने लगती है, नॉइज़ कैंसिलेशन और ट्रांसपेरेंसी मोड में। इसमें नॉइज़ कैंसिलेशन और ट्रांसपेरेंसी मोड का फीचर दिया गया है। तो उस फीचर को यूज़ करते ही इसके राइट साइड के ईयरबड में ऐसा लगता था जैसे कि कान के अंदर कोई फूंक रहा हो। तो फिर मुझे लगा कि कुछ सॉफ्टवेयर इशू होगा। मैंने इसको रीसेट वगैरह करके बहुत तरीके से ट्राई किया ठीक करने का। मैंने बात किया Realme के कस्टमर हेल्पलाइन नंबर पे, उन्होंने भी चीज़ें सजेस्ट की, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ भाई। उसके बाद फिर मैं पहुंचा सर्विस सेंटर जो कि मेरे ऑफिस के नियरेस्ट है। और सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि भाई एक पर्सन जो कि टेन टू सिक्स या फिर टेन टू एट सेवन हर तरह के लोगों की टाइमिंग्स होती है। मेरा भी वैसे ही टाइमिंग है कुछ जॉब का, और उसके बाद टाइम निकालना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि टेन टू सिक्स ही सर्विस सेंटर्स ऑपरेट करते हैं ज़्यादातर इनके Realme के जितने भी मैंने देखे। तो फिर मुझे दिक्कत हो रही थी भाई, टाइम <laughs> निकल नहीं पा रहा था कि मैं सर्विस सेंटर कैसे जाऊँ। मैंने पूछा इनके कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव से कि सर आप अगर कोई पिकअप एंड ड्रॉप की सर्विस हो तो मैं उसके लिए पे करने के लिए भी रेडी हूँ, मैं पे कर दूँगा, आप प्लीज़ पिकअप करा लीजिए और फिर सर्विस करा के आप ड्रॉप कर दीजिएगा, जो भी उसका मतलब रिजल्ट होगा बताइएगा। But आ, ऐसी कोई सर्विस है ही नहीं ब्रांड के पास। आ, पता नहीं है मुझे कि और ब्रांड्स में होती है नहीं, लेकिन ये सर्विस अगर वो चालू कर दे, कुछ कस्टमर अगर पे करने को रेडी है तो क्या दिक्कत है ना, आप कोशिश करिए ऐसी कोई सर्विस हो जाए। तो बहुत से ऐसे लोग होंगे जिनका कुछ ना कुछ ख़राब है लेकिन वो सर्विस करा नहीं पा रहे हैं। तो मेरा ये वीडियो बनाने का भी यही मकसद है यार, ये मैटर उतना नहीं करता है कि ये बन पाएगा या नहीं, मतलब बन गया है, हालांकि रिप्लेस होकर दूसरा यूनिट मिल गया है। इससे बड़ा जो मैटर है जो मैं इस वीडियो में डिस्कस करना चाहता हूँ वो है आफ्टर सेल सपोर्ट का।
आफ्टर सेल सपोर्ट में मैं कहीं ना कहीं जो अभी आपको स्टोरी बता रहा हूँ पूरी पहले बता लेता हूँ, फिर बात करेंगे। तो फिर मैं गया भाई वहाँ गुरुग्राम में एक मॉल में सर्विस सेंटर है और उन्होंने मुझे बताया कि सर ये ब्रांड ऑन्ड सर्विस सेंटर है और ये दिल्ली में, पूरे दिल्ली एनसीआर रीजन में एक्चुअली एक ही है। तो वहाँ पे बेटर मतलब काफ़ी अच्छे से मुझे भी ट्रीट किया गया और जो वहाँ पे व्यवस्था थी, साफ़ सफाई, पानी वगैरह पीने की, वो ठीक ठाक मतलब बढ़िया लगी। आ, कोई कस्टमर जाता है तो उसको वैसे ही welcome treatment और जो भी चीज़ें हैं सब होनी चाहिए। तो फिर जब मैं गया वहाँ पे भाई मुझे बताया गया कि सर आपका पहला ऐसा Buds T300 है जिसमें ये इशू आ रहा है, आज तक इस प्रोडक्ट में कोई इशू आया नहीं था। तो मुझे भी क्या पता है भाई, मैंने कहा ठीक है अच्छी बात है, कोई बात नहीं, अगर ऐसा है तो फिर आप इसे रिप्लेस करवा दीजिए हैंड टू हैंड। तो उन्होंने कहा सर ये तो नहीं हो पाएगा, हैंड टू हैंड तो रिप्लेसमेंट नहीं होती है, सात से दस दिन का समय लगेगा, आपको सबमिट करना होगा, उसके बाद ही हम रिप्लेसमेंट यूनिट ऑर्डर कर पाएंगे। मैंने कहा यार इसमें मेरा काम डिपेंडेंट है और फिर कैसे होगा, मुझे डेली इसकी ज़रूरत होती है। तो उन्होंने कहा कि सर जो भी है ब्रांड की यही पॉलिसी है कि जब तक आप इसे सबमिट नहीं करोगे हम रिप्लेसमेंट यूनिट ऑर्डर ही नहीं कर पाएंगे। तो मैंने कहा यार कोई ऐसा सर्विस सेंटर हो जहाँ तुरंत हैंड टू हैंड हो जाए। उन्होंने कहा कि मुझे ऐसा पता नहीं कि किसी और सर्विस सेंटर के पास स्टॉक होगा या नहीं होगा। तो फिर मैंने कहा ठीक है ऐसा है तो आप मेरे घर के आसपास कोई सर्विस सेंटर हो तो बताइए। मैं नोएडा में रहता हूँ दोस्तों और गुड़गांव में जॉब करता हूँ। तो उन्होंने कहा कि नोएडा में सेक्टर अठारह में है। तो सेक्टर अठारह का मैंने उनसे सर्विस सेंटर का फ़ोन नंबर लिया और वहीं से मैं कॉल करने लग गया, जो कि कॉल्स नहीं पिकअप हुई उस समय। दो नंबर थे, दोनों पे मैंने मल्टीपल टाइम्स कॉल किए, कॉल किसी ने नहीं उठाया। तो फिर मैं मैं इस उम्मीद में वहाँ से लेके अपना ईयरबड्स चला आया कि कहीं नोएडा सर्विस सेंटर पे मैं जाऊँगा तो तुरंत वहाँ पे रिप्लेस हो जाएगा, तो मेरा जो काम है वो अटकेगा नहीं। तो फिर मैं नोएडा सर्विस सेंटर एक दिन विज़िट किया, ऐसे ही कई दिन बीतने के बाद विज़िट कर पाया मैं, क्योंकि रोज़ तो छुट्टी होती नहीं है। तो किसी पब्लिक हॉलीडे पे लकीली सर्विस सेंटर खुला हुआ था, तो मैंने फिर वहाँ विज़िट किया। तो वहाँ पे भाई जाते ही मतलब वहाँ पे माहौल, और पहले तो मैं पहुँचा कैसे ये सुनाता हूँ। वहाँ पे जाने के लिए जो गूगल पे उस उनका एड्रेस है वहाँ पहुँच गया मैं वेव मॉल में। तो वेव मॉल में गार्ड से मैंने पूछा कि भैया Realme का सर्विस सेंटर किस फ्लोर पे है? उन्होंने कहा Realme का सर्विस सेंटर यहाँ है ही नहीं। मैंने कहा क्या? तो कह रहे हैं हाँ Realme का सर्विस सेंटर यहाँ था लेकिन अब वो यहाँ नहीं है, वो बगल में बताया उन्होंने ऐसे हाथ से इशारा करके कि थोड़ी दूर पे उधर चला गया है। मैंने कहा यार ऐसा हो गया। तो फिर मैं मतलब उनसे पूछ के और उधर गया जहाँ पे उन्होंने बताया था, वहाँ मुझे सर्विस सेंटर मिला। तो उसकी हालत भाई, मतलब जो रिपेयर शॉप्स नहीं होती हैं, उस रिपेयर शॉप्स रिपेयर शॉप्स भी उससे अच्छी कंडीशन में मैंने देखे हैं। तो इस तरह की हालत में था वो सर्विस सेंटर। और मतलब कुर्सियाँ गंदी हैं, फ्लोर पूरा गंदा पड़ा है, इधर उधर सामान बिखरा हुआ है। तो मुझे पता चला कि ये लोग शिफ्ट कर रहे हैं जो प्रीवियस लोकेशन थी वहाँ से यहाँ पे, इसकी वजह से ऐसा दिख रहा है। लेकिन फिर भी इतना बुरा कंडीशन में नहीं होना चाहिए। कुछ फ़ोटोग्राफ्स हैं अगर मैं डाल रहा हूँ यहाँ पे, आपको कुछ आइडिया मिल पाए तो। हालांकि बेटर जो मैं देख पा रहा था वो तो फ़ोटोग्राफ्स या वीडियोज़ में नहीं दिखेगा आपको। बहुत ही बुरी हालत में था अगर हम गुड़गांव वाले सर्विस सेंटर से कंपेयर करें तो, या फिर और भी मैंने कई ब्रांड्स के सर्विस सेंटर विज़िट किए हैं, इतनी बुरी हालत नहीं रहती है जनरली। तो इस पर थोड़ा Realme को काम करना चाहिए, अपने ऑथराइज्ड सर्विस सेंटर्स को थोड़ा सुपरवाइज़ करें, मतलब चीज़ों को थोड़ा सा एक ऑर्गेनाइज्ड वे में। आप एक ब्रांड हैं यार, आप प्रोडक्ट्स सेल कर रहे हैं और आफ्टर सेल्स भी उसका एक बहुत बड़ा पार्ट है। तो आफ्टर सेल्स अगर आप अच्छे से नहीं दे पा रहे हैं तो फिर प्रोडक्ट सेल करने का भी मेरे हिसाब से आपको कोई अधिकार नहीं है, ठीक है। क्योंकि फिर क्या ही फ़ायदा आपकी one year warranty, two year warranty जो ब्रांड्स दे दे, और जब आप सर्विस सेंटर जाओ तो वहाँ पे सब चीज़ें उथल पुथल मचा हुआ है, बिखरी हुई हैं। और जो स्टाफ का बिहेवियर था वहाँ पे, उन्होंने मुझे कहा कि आप यहाँ पे फॉर्म ये है वो भरिए और फिर वेट करिए। तो मैंने भर दिया, उसमें मेरे पर्सनल डिटेल्स और प्रोडक्ट रिलेटेड डिटेल्स मैंने भर दिया और फिर मैं वेट करने लग गया। और वेट मुझे करना पड़ा ऑलमोस्ट आप कह सकते हो हाफ एन आवर। तो हाफ एन आवर के बाद मेरा नंबर आया, तो, तो मैंने प्रोडक्ट सबमिट कर दिया। उसके बाद उन्होंने कहा कि एक घंटा लगेगा, मतलब हाफ एन आवर मैंने पहले ही वेट कर लिया था और उसके बाद एक घंटे और, which is one and half hour just for finding out कि इशू क्या है। मतलब डेढ़ घंटे में वो ये चेक करके बताएंगे कि इशू क्या है। फिर भी मैंने अपने आप को समझाया कि भाई चलो अब तो आ ही गए हैं यहाँ पे, इतना कई घंटे का टाइम वेस्ट कर करके खोज के घूम के पहुँच गए हैं वहाँ, तो सबमिट करा लेते हैं, क्योंकि रिप्लेस तो करवाना ही है जब दिक्कत आ रही है तो। तो फिर मैं बैठ गया वहाँ पे। ऑलमोस्ट आफ्टर forty five fifty minutes मैंने पूछा कि क्या स्टेटस है, कुछ पता चला क्या? तो वो कह रहे सर ऐसे नहीं होता है, अभी एक घंटे और लगेगा, आपको आराम से बैठना पड़ेगा, हम प्रॉपर टेस्टिंग करेंगे उसके बाद बता पाएंगे। टोन जो मैंने अभी बोला है इससे थोड़ा और रूड ही था उनका, इससे पोलाइट नहीं था। तो मैंने कहा यार इस तरह से कैसे बात कर सकते हैं ये, मतलब ऑब्वियसली मैं उनके उनको अब वहाँ बातें करना सिखाने नहीं गया था। तो मैंने कहा ऐसा है, आप मेरा प्रोडक्ट वापस करिए, मैं लेके इसे अपने घर जाऊंगा, मुझे नहीं रिप्लेस करवाना है। मन में मैंने सोचा कि इनके यहाँ तो बिल्कुल नहीं कराऊंगा, क्योंकि जैसी हालत है क्या पता है दो महीने के लिए रख लें, मुझे कुछ ठीक लगा नहीं। तो मैं वहाँ से लेके आ गया। और फिर आ, उसके बाद एक हफ्ते दस दिन के बाद फिर किसी दिन मुझे टाइम मिला तो मैं फिर गुरुग्राम सर्विस सेंटर पहुँचा। और गुरुग्राम सर्विस सेंटर में मैंने सबमिशन के लिए सोच लिया था कि अब वहीं करूँगा। तो जैसे ही मैं वहाँ पे पहुँचा तो वहाँ मैं देख रहा हूँ कि एक और पर्सन है जो कि Realme Buds T300 ही रिप्लेसमेंट यूनिट रिसीव कर रहे हैं। मेरा दिमाग ख़राब हुआ। मैंने पूछा उनसे कि भाई साहब क्या दिक्कत थी आपके प्रोडक्ट में? तो उन्होंने बताया एग्जैक्ट सेम इशू जो मेरे प्रोडक्ट में थी। मेरे पास वीडियो में प्रूफ है, और हालांकि वो पर्सन अपना फेस नहीं दिखाना चाहते थे, लेकिन उनकी वॉइस एकदम क्लियर रिकॉर्डेड है। उन्होंने मुझे बताया कि इन लोगों ने कहा था कि आप पहले ऐसे व्यक्ति हैं जिसकी Realme Buds T300 में ये प्रॉब्लम आई है, और उसके उस पर्सन से पहले मैं विज़िट कर मैं विज़िट कर चुका था सेम इशू के लिए। तो आप सोचो, उनसे भी यही कहा गया, मेरे से भी यही बोला गया था। तो जिस Realme गुरुग्राम सर्विस सेंटर को मैं बहुत अच्छा समझ रहा था, वहाँ पे ये चल ये चल रहा था, कस्टमर से झूठ बोला जा रहा था। तो फिर मैंने उनसे पूछा कि भाई साहब जो एग्जीक्यूटिव हैं, कि आपने तो मुझसे पिछली बार ऐसा बोला था, तो क्या ये नॉन इशू है, ब्रांड जानता है Realme Buds के इस इशू के बारे में? तो उन्होंने कहा हाँ, ये नॉन इशू है और ये सॉफ्टवेयर इशू है, इसके लिए एक फर्मवेयर अपडेट पे ब्रांड काम कर रहा है, लेकिन जब तक ये अपडेट बन के आ नहीं जाता है तब तक के लिए हम रिप्लेस कर रहे हैं। तो ये बात उन्होंने मुझे पहले क्यों नहीं बताई? पहले बताने में क्या दिक्कत थी? और बाद में आ, उन्होंने उस पर्सन से भी झूठ है ऐसा, मतलब अब क्या पता ब्रांड ने उनको, मैंने पूछा कि ब्रांड ने आपको बोला है क्या कि ऐसा ऐसा आप बोलो, तो उस पर ऑब्वियसली उन्होंने कुछ नहीं कहा। और बाकी यार फिर मैंने सबमिट कराया, क्योंकि मैं तो पैसा दे के फंस चुका हूँ, तो मुझे यूज़ करना है प्रोडक्ट। तो उस जिस चीज़ के लिए मैंने नॉइज़ कैंसिलेशन के लिए ख़रीदा है और वही काम नहीं कर रहा है, तो फिर मैंने सबमिट कराया और टू my surprise उन्होंने कहा था सात से दस दिन, लेकिन छः दिन में ही आ, उन्होंने मुझे कॉल किया कि सर आपका Buds आ गया है रिप्लेसमेंट यूनिट, आप आके पिकअप कर लीजिए। तो नेक्स्ट डे मुझे जब भी टाइम मिला मैं गया और वहाँ से जाके मैंने पिकअप कर लिया। और अभी के लिए तो ये अच्छा काम कर रहा है, लेकिन मुझे बिल्कुल इस पर भरोसा नहीं है। और मैं ये वीडियो भी इसीलिए बना रहा हूँ कि भाई इसे मत खरीदिए आप अभी। कोई आप ओप्पो एनको Buds ख़रीद लो आप, जो पंद्रह सौ के आसपास आते हैं, इससे कम प्राइस के हैं। और मुझे मतलब Realme की यार आश्चर्य हो रहा है कि इतना बड़ा ब्रांड है अपने आप में और ऐसा कैसे कर सकते हैं ये लोग। कोई इशू है तो उसको एड्रेस करिए, उसको बताइए कि ये इशू है और ऐसा ऐसा बात है। पूरा क्लियरली आपको स्टेटमेंट देने में क्या दिक्कत है? आप कोई छोटे मोटे ब्रांड तो है नहीं, लेकिन ये छोटी चीज़ें, आप छोटी हरकतें अच्छा नहीं लगता, शोभा नहीं देती हैं। तो बस यही था मेरा कि इस प्रोडक्ट को अभी आप मत खरीदिए। और बाकी यार मुझे इस प्रोडक्ट से सच बताऊँ तो इसकी बैटरी लाइफ भी बढ़िया है, बिल्ड क्वालिटी भी रॉक सॉलिड है, बड़ा ही अर्गोनॉमिक सा है ये पूरा, देखो मुट्ठी में बंद हो जाता है और मतलब लाइट वेट भी है और साउंड क्वालिटी भी मुझे पसंद है, पंची बेस है, वोकल्स क्लियर आते हैं, ट्रबल भी बहुत अच्छी तरह से सुनाई देता है, इंस्ट्रूमेंट सेपरेशन भी बढ़िया है। मैं इसका बहुत बढ़िया एक रिव्यू बनाने वाला था, लेकिन ऐसी घटना घट गई कि फिर सब कुछ बेकार हो गया है ये तो। तो ये वेस्ट ऑफ मनी, आपका पैसा फंस सकता है इसमें, तो मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप इसे ख़रीदें। अब मैं, मैं, मेरा भी, आ, अब मेरा भी कोई भरोसा नहीं है इस पे कि ये कब ख़राब हो जाए, दोबारा से इसमें वही दिक्कतें आने लग जाए, क्योंकि वही प्रोडक्ट है, रिप्लेस होके मिल तो गया लेकिन वही प्रोडक्ट है और मल्टीपल लोगों को ये जब दिक्कत आ रही है तो इस यूनिट में भी आ सकती है, कौन जानता है। तो यही है, मेरा, मेरा तो पैसा फंसा हुआ है, मैं तो रिप्लेस करवाऊंगा बार बार, जो भी है मतलब मैं करूँगा इसके साथ, लेकिन आप अपना पैसा इसमें मत फंसाइए, ये मेरा रिकमेंडेशन है। तो बस यही था फ़िलहाल के लिए। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग और ऑनेस्ट वीडियोस को देखते रहने।